डे टू डे की भी बात करनी होती है सर, और आज <laughs> जैसे आप कह रहे थे पूरा ट्रेडिंग सेशन है, पूरा दिन निकालना है। आ, एक ग्लोबल मार्केट से शुरुआत करना चाहूंगा सर। दो दिनों में तो बढ़िया संकेत आए हैं, साढ़े सात सौ अंक फ्राइडे को, कल चार सौ अंकों की तेजी, दो दिनों में साढ़े ग्यारह सौ अंक और इकतीस पांच सौ पर डाउ आ गया है सर। आ, जरा ये ग्लोबल सेटअप समझाएं, आ, कैसा दिख रहा है आपको इस समय?
दीपक, ग्लोबल संकेत बहुत ही मजबूती के हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। और दो दिनों में अगर बारह सौ तेरह सौ पॉइंट की तेजी डाउ में हुई तो उसके मुकाबले में तो हम कुछ भी नहीं बढ़े। और मुझे लगता है कि आज जब फुल फ्लेजेड ट्रेडिंग सेशन होगा तो एफ I की तरफ से खरीदारी के संकेत आते दिखेंगे। एसजीएक्स निफ्टी आपको दिखा रहा है नीचे, राइट, अट्ठावन पॉइंट नीचे, और वो दिखा रहा है आपको सत्रह हजार सात सौ सतासी के आसपास। कोई गलती न करें इस मामले में लेकर के आप एसजीएक्स निफ्टी पर नीचे है। कल आप डिस्काउंट पर बंद हुए हैं, राइट, सत्रह हजार सात सौ सात की आप, सत्रह हजार सात सौ तीस की आपकी क्लोजिंग है। और अगर सत्रह हजार सात सौ तीस की क्लोजिंग के लिहाज से अगर आप देखें तो दीप आप चालीस पचास पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, नए की नीचे। सो एसजीएक्स निफ्टी के एडजस्टमेंट को समझ लीजिए। कल की हमारी क्लोजिंग सत्रह सात सौ तीस की है और अगर प्रीमियम और डिस्काउंट को छोड़ भी दें तब भी आप पचास पॉइंट ऊपर हैं। सो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि हरे निशान में खुलेंगे। मैं उम्मीद ये भी कर रहा हूं कि बाजार मजबूत रहेंगे और मैं उम्मीद ये भी कर रहा हूं कि एफ I की तरफ से शॉर्ट कवरिंग और खरीदारी होती हुई दिखेगी। और उम्मीद ये भी कर रहा हूं कि पूरी संभावना है कि या तो इसी सीरीज में जिसके दो ट्रेडिंग सेशन बचे हैं, आज का और परसों का, कल बाजार बंद रहेंगे, और मैं उम्मीद ये कर रहा हूं कि या तो इसी सीरीज में या इसी महीने में आप बैंक निफ्टी को नया लाइफ हाई बनाते हुए भी देखेंगे। इकतालीस हजार आठ सौ पचास के आसपास आपको पहुंचना है और वो नया लाइफ हाई होगा। तो आ, मैं पॉजिटिव हूं, बुलिश हूं। अभी मेरे पास में ऐसा नया एक भी कारण नहीं है जो आपके हमारे सामने है जिसकी वजह से हमें डरना है या परेशान होना है। नीचे खुले पचास साठ पॉइंट आंख बंद करके तुरंत प्रभाव से खरीदिए। जितना नीचे खुले उतना जल्दी और उतना ज्यादा खरीदना है, बस।
बिल्कुल, तो ये तो बढ़िया मूड माहौल है, जितना नीचे मिले उतना बढ़िया मौका है, उतनी जल्दी उतना ज्यादा आपको खरीदना है। चलिए, तो मूड माहौल तो अच्छा है सर, आज की फिर स्ट्रैटेजी भी समझ ली जाए। आ, क्या कह रहे हैं सर आज के संकेत आपको?
संकेत के पहले चूंकि आपने ग्लोबल की बात की, मैं दाएं बाएं चला गया इधर उधर, तो थोड़ा सा ग्लोबल पे एक बार हल्की सी बात और कर लेता हूं दीप, और वो ये कि देखिए कल अमेरिका में जो तेजी हुई उसके दो कारण रहे। एक, अमेरिका में जो कंपनियों के नतीजे आए वो बहुत ही दमदार है, तो अभी भी अमेरिकी बाजारों में जो रेसेशन का ये जो डर है कंपनियों की कमाई में कम से कम नहीं दिख रहा, उम्मीद से बेहतर नतीजे आ रहे हैं। दूसरा, पिछले दो दिनों से, कल भी और परसों भी, आई मीन शुक्रवार को भी, दो ट्रेडिंग सेशन में जो अमेरिका में तेजी बनी इस उम्मीद में बनी कि अमेरिकी फेड को एग्रेसिव, बहुत ज्यादा जोर से ब्याज दरें न बढ़ानी पड़े। अगली पॉलिसी में पौन परसेंट बढ़ेगी, सबको पता है, मान के चल रहे हैं, लेकिन जो सेंटीमेंट थोड़ा सा बदलाव आता हुआ दिख रहा है वो इंटरेस्टिंग है। तो इस बार का जो महंगाई का आंकड़ा आएगा अमेरिका का वो देखने लायक होगा। जहां।